Sports Live देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन। रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी भारत को ICC ट्रॉफी दिलाने वाले कप्तान हैं। दूसरी ओर हैं विराट कोहली। वह कभी कप्तान के तौर पर ICC टूर्नामेंट तो नहीं जीत सके, हालांकि जब चर्चा टेस्ट क्रिकेट की होती है तो बतौर लीडर वह महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा दोनों से मीलों आगे नजर आते हैं। आज विराट कोहली क्योंकि अपना जन्मदिन में मना रहे हैं, लेकिन इस मौके पर हम जानेंगे कि आखिर रेड बॉल क्रिकेट में उन्होंने किन ऊंचाइयों को छुआ और आखिर क्यों आज भी उनकी कप्तानी के कारनामों की मिसाल दी जाती है। घर में सभी 11 सीरीज जीती महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा दोनों की कप्तानी में भारत को घर में टेस्ट सीरीज में हार झेलनी पड़ गई। रोहित की कप्तानी में तो Team India को अभी-अभी न्यूजीलैंड से क्लीन स्वीप भी झेलना पड़ गया। विराट कोहली की कप्तानी में ऐसा कभी नहीं हुआ। उन्होंने भारत की जमीन पर 11 टेस्ट सीरीज में Team India की कप्तानी की है और भारत ने सभी 11 सीरीज अपने नाम भी की हैं। विराट कोहली ने साल 2015 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहली बार घरेलू मैदान पर कप्तानी की थी, जब अश्विन और जडेजा के सपोर्ट और विराट कोहली की अटैकिंग फील्डिंग स्ट्रेटजी से भारत ने चार टेस्ट मैच की सीरीज तीन शून्य से जीत ली। यहां से विराट कोहली की कप्तानी में टीम ने घर में सभी टेस्ट सीरीज जीतना शुरू किया। सात साल में महज दो घरेलू टेस्ट गंवाए। कोहली की कप्तानी में विदेशी टीमें भारत में टेस्ट ड्रॉ कराने को भी एक बड़ी अचीवमेंट मानती थी। उनकी कप्तानी में भारत ने सात साल में महज दो टेस्ट ही गंवाए, एक साल 2017 में ऑस्ट्रेलिया से और दूसरा साल 2021 में इंग्लैंड के खिलाफ। विराट कोहली की कप्तानी में भारत में पांच टेस्ट ड्रॉ रहे हैं, जिनमें ज्यादातर बार मौसम ने विदेशी टीमों का साथ दे दिया था। वहीं घरेलू मैदान पर विराट कोहली ने क्लीन स्वीप तो दूर, कभी सीरीज हार भी नहीं झेली है। इसके उलट विराट कोहली ने New Zealand, South Africa, West Indies और बांग्लादेश के खिलाफ घर में क्लीन स्वीप तक किया है। न्यूजीलैंड को तो उनकी कप्तानी में Team India ने दो टेस्ट सीरीज तक हरा दी थी। वहीं बात करें विदेश की तो विदेश में 16 टेस्ट जीते फुल टाइम कप्तान बनने के बाद विराट कोहली ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी में चौथा टेस्ट में ड्रॉ करा लिया। भारत ने दो शून्य से सीरीज गंवाई। यहां के बाद सीधे 2018 में कोहली की कप्तानी में भारत ने सेना देशों यानी कि South Africa, England, New Zealand और ऑस्ट्रेलिया में कोई भी टेस्ट खेला, जहां भारत ने सात टेस्ट जीते। इस बीच भारत ने एशिया और वेस्टइंडीज में बाकी टेस्ट मैच भी खेले। कोहली ने अपनी कप्तानी में बांग्लादेश, श्रीलंका और वेस्टइंडीज में तेरह टेस्ट मैच खेले और उनमें नौ में जीत हासिल की। यहाँ टीम ने महज एक मैच गंवाया, जबकि तीन टेस्ट मैच ड्रॉ भी रहे। तीनों में बारिश ने भारत का काम बिगाड़ दिया था। इनमें दो तो क्लीन स्वीप भी शामिल हैं। वहीं सेना देशों में भी Team India को दो टेस्ट सीरीज जिताई हैं। इतना ही नहीं, इंग्लैंड में एक सीरीज दो दो से ड्रॉ भी खेली है। यहां तक कि मजबूत साउथ अफ्रीका में दो टेस्ट भी जीते हैं। विराट कोहली सेना देशों में सबसे ज्यादा सात टेस्ट जीतने वाले एशियन कैप्टन भी हैं। विराट कोहली ने साल 2018 में भारत को पहली बार ऑस्ट्रेलिया में सीरीज जिताई। ऑस्ट्रेलिया में ही पांच साल पहले कोहली ने अपना टेस्ट कप्तानी करियर शुरू किया था। फिर 2021 में कोहली की तैयार की गई Team India ने रहाणे की कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया में लगातार दूसरी टेस्ट सीरीज जीत ली। विराट कोहली निजी कारणों से सीरीज का एक ही टेस्ट मैच खेल पाए थे। फिर 2021 में कोहली इंग्लैंड को भी टेस्ट सीरीज हराने के करीब पहुंच गए। पांच टेस्ट की सीरीज के शुरुआती चार मैचों में भारत दो एक से आगे था। पांचवें टेस्ट कोरोना महामारी के कारण 2022 में कराया गया, लेकिन तब कोहली कप्तानी छोड़ चुके थे।
फिर जसप्रीत बुमराह आए, उनकी कप्तानी में भारत ने पांचवा टेस्ट गंवा दिया और सीरीज दो दो से ड्रॉ हो गई। विराट कोहली की टेस्ट कप्तानी इसलिए भी बहुत बड़ी हो जाती है क्योंकि उन्होंने भारत को विदेश में टेस्ट और सीरीज जिताना सिखा दिया। उनसे पहले Team India अगर सेना में एक टेस्ट भी जीतती थी तो उसे अचीवमेंट मान लिया जाता था। ऑस्ट्रेलिया में पहली बार सीरीज जीतने से पहले भी भारत ने आठ सीरीज गंवा दी थी। विराट कोहली कप्तानी वाली Team India का सबसे बुरा हाल भी न्यूजीलैंड ने ही कर दिया था। न्यूजीलैंड ने 2021 में भारत को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल हराया। उससे पहले 2020 में टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्हीं घर में दो शून्य से हार गई थी। विराट कोहली की कप्तानी करियर में भारत ने इसके अलावा किसी और टेस्ट सीरीज में क्लीन स्वीप का सामना नहीं किया। इसके अलावा कोहली की कप्तानी में भारत ने दो या उससे ज्यादा टेस्ट की सभी सीरीज में कम से कम एक टेस्ट तो जरूर ही जीता है। विदेश में कोहली के आगे नहीं टिकते महेंद्र सिंह धोनी के भी रिकॉर्ड। विराट के बाद भारत के दूसरे सबसे सफल कप्तान एम एस धोनी रहे हैं। उनकी कप्तानी में भारत ने 60 में से 27 टेस्ट जीते हैं। वह विदेश के 30 टेस्ट में से छह ही बार भारत को जीत दिला पाए, लेकिन उन्होंने घर में भारत को टॉप पर पहुंचाए रखा था। वहीं एम एस धोनी की कप्तानी में भारत ने ऑस्ट्रेलिया घर में लगातार छह टेस्ट हराए। धोनी का सबसे बुरा दौर सेना देशों में ही रहा, जहां वह तीन ही टेस्ट जीत सके। 2011 और 2012 में तो टीम इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लगातार आठ टेस्ट हार चुकी थी। धोनी ने सेना देशों में कोहली के बराबर 14 टेस्ट जरूर गंवाए, लेकिन उनके जीतने टेस्ट जीत नहीं पाए। वहीं विराट के रिकॉर्ड से बहुत दूर हैं रोहित शर्मा भी। रोहित शर्मा ने 2013 में टेस्ट खेलना शुरू किया। उनके डेब्यू के बाद भारत ने 112 टेस्ट खेले। रोहित इनमें चौंसठ मुकाबले ही खेल सके। वजह तो ये थी कि वह विदेश के टेस्ट में खराब काफी नजर आए। उन्होंने 2021 से विदेश में परफॉर्म करना शुरू किया और टेस्ट टीम स्थापित भी की थी। टेस्ट टीम में जगह पक्की करते हुए रोहित के लिए दिक्कत यह हो गई कि जनवरी 2022 में विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ दी। उन्हें मजबूरन टी ट्वेंटी और वनडे के साथ टेस्ट कप्तानी भी करनी पड़ गई। नतीजा ये हुआ कि भारत तीन साल में पांच घरेलू टेस्ट सीरीज हार गया। तीन शून्य का क्लीन स्वीप भारत ने अपने टेस्ट इतिहास में पहली बार झेल लिया है। अब सवाल यह भी है कि क्या रोहित सच में बहुत खराब टेस्ट कप्तान है? जवाब है नहीं। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज जीती है और वह अब तक 21 में से 12 टेस्ट जीत चुके हैं। हालांकि घरेलू मैदान पर मिल चुकी पांच हार के कारण वह 21वीं सदी में भारत के सबसे खराब टेस्ट कप्तान जरूर अब बन चुके हैं। कप्तानी में विराट कोहली ने सात दोहरे शतक भी लगाए हैं। बैटर विराट कोहली ने वैसे तो हर कप्तान की मौजूदगी में अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया, लेकिन जब वह खुद कप्तान बने तो टेस्ट बैटिंग की सारी कमियों को अचीवमेंट्स में उन्होंने बदल दिया। कोहली ने अपनी कप्तानी में रिकॉर्ड सात दोहरे शतक भी लगाए हैं। 2014 में इंग्लैंड दौरे पर कोहली बैट से कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन 2018 में उन्होंने इसे पलट दिया और सीरीज के टॉप रन स्कोरर बन गए। ऑस्ट्रेलिया में तो हर बार ही रन बनाते हैं। उन्होंने साउथ अफ्रीका में भी सेंचुरी लगाकर बता दिया कि आईसीसी ने क्यों 2020 में उन्हें दशक का बेस्ट क्रिकेटर चुना था। कोहली फिलहाल भारत के चौथे टॉप रन स्कोरर है। तो अगर इसको समराइज करें तो ये ज़रूर कह सकते हैं कि इंडियन टीम की अगर कैप्टनसी की बात आती है टेस्ट फॉर्मेट के अंदर तो ज़रूर विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा और बाकी कप्तानों से कई गुना आगे नजर आते हैं। फिलहाल इस पर आपकी क्या राय है? क्या आपको भी लगता है कि अब तक जितने भी टेस्ट मैच भारत ने खेले या टेस्ट कप्तान भारत ने देखे उनमें बेस्ट विराट कोहली सबसे बेस्ट है? तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।